पीएम मोदी ने कृषि कानूनों को वापस लेने का ऐलान किया तो haryana में सियासत तेज हो गई है। congress इसे किसानों की जीत बता रही है। congress अब BJP पर भी हमलावर है। करनाल में congress के नेता और haryana के पूर्व स्पीकर kuldeep sharma ने कृषि कानून वापस लेने के फैसले के बहाने केंद्र पर हमला बोला है। कह दिया, सिर्फ कानून वापस लेने से काम नहीं चलेगा। उन्होंने haryana सरकार पर भी निशाना साधा।
बदला जा रहा था। देश के कृषि मंत्री ने अनेकों बार ये कहा कृषि कानून वापस नहीं होंगे। haryana के मुख्यमंत्री का विषय नहीं था, ये सेंट्रल कानून है, लेकिन haryana के मुख्यमंत्री भी ताल ठोक रहे थे कि तीनों कृषि कानून वापस नहीं होंगे। haryana के मुख्यमंत्री तो यहां तक कह रहे थे लट उठा लो।
कृषि कानून वापस लेने का फैसला हुआ तो haryana सरकार भी बताने में जुटी है कि ये कानून किसान विरोधी नहीं बल्कि किसान हित में थे। फायदा छोटे किसानों को था। भिवानी पहुंचे haryana के कृषि मंत्री JPDALAL ने कह दिया कि सरकार किसानों को समझाने में नाकाम रही।
कि अपनी बात को समझा पाएँ, लेकिन हम नहीं समझा सके तो उनकी बात को मान करके इन कानूनों को निरस्त करने के लिए अगले पार्लियामेंट के जो विंटर सेशन है उसमें कानून बदलने का प्रावधान करके जो घोषणा की है हमारे प्रधानमंत्री जी ने, अब मैं ये समझता हूँ कि सारे देशवासियों को मिलजुल करके निर्माण के कार्यों में, समाज की भलाई के कार्यों में, किसानों की भलाई के लिए क्या कदम उठाए जाएं, उस तरफ सोचना चाहिए।
अंबाला में congress ने पदयात्रा निकाली। इस दौरान congress कार्यकर्ताओं ने किसान एकता जिंदाबाद के नारे भी लगाए।
देश के अन्नदाता को, हमारे देश के सभी नागरिकों को, पूरे देश को बधाई देना चाहूँगा कि उनका संघर्ष रंग लाया और ये तानाशाह सरकार उनकी मांगे मानने को तैयार हो गई हैं।
haryana में खाप की पंचायतों ने भी कृषि कानून वापस लेने का केंद्र के फैसले का स्वागत किया है। बहादुरगढ़ में राठी खाप के प्रधान रणबीर राठी ने किसानों से सड़क खाली कर घर लौटने की अपील की है।
संगठनों को भी अब प्रधानमंत्री जी की बात है, इसका कोई छोटी बात नहीं है। प्रधानमंत्री जी ने कही है, उसकी बात मान लेनी चाहिए और रास्ता सड़कों पर छोड़ देना चाहिए।
संयुक्त किसान मोर्चा ने भी ऐलान किया है कि आंदोलन अभी खत्म नहीं होगा। किसान एमएसपी की गारंटी पर अड़े हैं और कह दिया है कि सरकार जब तक मांग नहीं मानती वो हटने वाले नहीं हैं। करनाल से हिमांशु नारंग, अंबाला से कमलप्रीत सभरवाल, भिवानी से जगबीर घनगस, बहादुरगढ़ से प्रदीप धनखड़ के साथ सोनीपत से नितिन अंतिल। Khabrain Abhi Tak.